अब हम लोग ट्रांजैक्शंस का लास्ट टॉपिक देख रहे हैं, that is log based recovery. इस पे दो बार gate में क्वेश्चन आया है और बहुत सिंपल क्वेश्चन आया है, आप एक झटके में उसको सॉल्व कर लेंगे। तो वो क्वेश्चंस भी मैं आपको दिखाऊंगा, बट पहले थोड़ी सी इंट्रोडक्शन देता हूँ। और ये बहुत सिंपल टॉपिक है, बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं है, मतलब वेरी वेरी इजी टॉपिक, ठीक है। ओके, तो लॉग बेस्ड recovery क्या है? तो लॉग बेस्ड recovery को स्टार्ट करने से पहले हमें समझना पड़ेगा recovery क्या होती है, ठीक है। एक्चुअली देखो, recovery recovery टेक्निक्स ना बहुत बड़ा you can say topic है। इस पे आपको कोर्स की बुक में भी पूरा चैप्टर है और you can say Navathe की बुक में भी पूरा बड़ा चैप्टर है। तो हमें बहुत ज्यादा इसकी डिटेल में नहीं जाना, हमें recovery टेक्निक्स में सिर्फ एक टेक्निक पढ़नी है, that is log based recovery, और इसी पे ही gate में क्वेश्चंस आए हैं और मैं सिर्फ इसी टॉपिक की इंट्रोडक्शन आपको दूंगा, ठीक। ओके, तो पहले हमें थोड़ा सा लॉग बेस्ड recovery से पहले समझना पड़ेगा recovery क्या है। recovery क्या है? Recovery is a technique to restore the database to most recent consistent state if any kind of failure occurs, ठीक है। तो recovery का मतलब क्या है कि हम चाहते हैं अपने डेटाबेस को मोस्ट रिसेंट, मतलब सबसे नई या you can say या लेटेस्ट कंसिस्टेंट स्टेट में वापस आ जाए। कंसिस्टेंट मतलब जहां पे सारे कंस्ट्रेंट फुलफिल हो रहे थे या you can say correct state में हम लोग वापस आ जाएं अगर किसी भी तरीके का कोई फेलियर हो। तो फेलियर कैसे कैसे हो सकते हैं वो मैंने लिख दिए हैं। जैसे फेलियर हो सकता है disk failure, catastrophic failure. Catastrophic मतलब भूचाल आ गया, वोल्केनिक इरप्शन हो गई, आंधी आ गई एंड सो ऑन, मतलब कुछ भी गड़बड़ हो गई, या पूरा पूरा जो बिल्डिंग थी वो बिल्डिंग गिर गई किसी भी कारण से, कुछ भी मतलब कुछ भी you can say natural disaster जिसको हम कहेंगे, that is catastrophic failure. और फिर हो सकते हैं ट्रांजैक्शन फेलियर। ट्रांजैक्शन फेलियर जैसे दो टाइप के हो सकते हैं, तो किस मतलब दो कारण से ट्रांजैक्शन फेलियर हो सकते हैं, या तो कोई लॉजिकल एरर आ जाए या सिस्टम एरर आ जाए। लॉजिकल एरर जैसे डिवाइड बाय जीरो, मतलब आपने कोई इंस्ट्रक्शन ऐसे दे दी जिसमें डिवाइड बाय जीरो हो रहा है, या नेगेटिव नंबर का आप स्क्वायर रूट निकाल रहे हैं एंड सो ऑन, या आइटम not found, जैसे आपने रीड वाई की इंस्ट्रक्शन दी और वाई नाम का कोई आइटम हमें मिल ही नहीं रहा है एंड सो ऑन, ठीक है। तो वो सारा कुछ आएगा लॉजिकल एरर में। और सिस्टम एरर में क्या आएंगे, जैसे डेडलॉक में ट्रांजेक्शन फंसी हुई हैं तो हमें किसी ना किसी ट्रांजेक्शन को तो रोल बैक करना ही पड़ेगा, तो एक किस्म से हम उसको सिस्टम एरर मान सकते हैं। तो खैर कोई भी कारण हो हम उसको लॉजिकल सॉरी ट्रांजेक्शन फेलियर बोलेंगे, ठीक है। ओके, तो ट्रांजेक्शन फेलियर को ही हमें एक किस्म से लॉग बेस्ड recovery में स्टडी करना है। हमें डिस्क फेलियर, कैटास्ट्रोफिक फेलियर, इन सब फेलियर्स की बात ज्यादा नहीं करनी है क्योंकि इस पे क्वेश्चन ज्यादा आई भी नहीं है। तो हमें याद रखना है log based recovery is related to transaction failures only, मतलब अगर कोई ट्रांजैक्शन फेल होंगी हम सिर्फ उन्हीं की बात कर पाएंगे, ठीक। ओके, और उनका कारण क्या हो सकता है, even power failure, power failure होगा तो हम बोल सकते हैं कि ट्रांजैक्शन हमारी फेल हो गई एंड सो ऑन। ओके, अच्छा, तो अब हम क्या करेंगे कि hence we have to do undo all the changes done by uncommitted transactions। तो जितनी भी अनकमिटेड ट्रांजैक्शंस हैं हमें उनके चेंजेस को अनडू करना पड़ेगा और रीडू करना पड़ेगा किनको, all the changes done by committed transactions। ठीक है, अगर कोई पावर फेलियर हुई या किसी भी तरीके की कोई गड़बड़ हुई तो हम कहेंगे कि हम जैसे रिस्टोर किया आपने डेटाबेस को, तो हम लोग वहां पे क्या कहेंगे कि हमें उन चेंजेस को अनडू करना पड़ेगा जो कि अनकमिटेड ट्रांजैक्शंस ने किए होंगे, और उन चेंजेस को रीडू करना पड़ेगा जो कि कमिटेड ट्रांजैक्शंस ने किए होंगे। अनडू रीडू क्या होता है डिटेल में मैं आपको बाद में समझाऊंगा, बट फिलहाल के लिए आपको समझ में आ रहा होगा। आप ऐसे समझ लो कि जो भी ट्रांजैक्शन है अगर वो अनकमिटेड है और उसने कुछ डेटाबेस में चेंजेस कर रखे हैं तो हमें उनको वापस से रोल बैक करना पड़ेगा, you can say undo करना पड़ेगा। मतलब हमें पुराने वापस you can say values को लाना पड़ेगा, उसने नई वैल्यूज कुछ राइट करी होंगी, हमें सारी पुरानी वैल्यूज वापस लानी है, that is undo. और रीडू का मतलब क्या होगा कि अगर कोई ट्रांजैक्शन कमिट हो चुकी है तो उसने कुछ ना कुछ डेटाबेस में चेंजेस किए होंगे, तो वो चेंजेस हमें रिफ्लेक्ट बैक करने चाहिए ना डेटाबेस में। अगर वो बाय चांस नहीं कर रहे हैं तो एक किस्म से जो भी पुरानी वैल्यूज रखी होंगी डेटाबेस में हम उनको हटा देंगे और नई वैल्यूज को ले आएंगे जो भी ट्रांजैक्शन ने राइट करी होगी। मतलब अगर ट्रांजैक्शन कमिट हो चुकी है तो उसने कुछ ना कुछ चेंजेस किए होंगे डेटाबेस में, तो उन चेंजेस को you can say कि हमने रिकॉर्ड रखेंगे उनका और उन वैल्यूज को वापस दोबारा से you can say database में हमें राइट करना चाहिए, that is known as redo. ठीक है, तो वो भी हम लोग देखेंगे आराम से डिटेल में। अच्छा, तो अब how D B M S remember all this will be studied in log based recovery. ठीक है, तो लॉग बेस्ड recovery में हमें इन्हीं सब चीजों को स्टडी करना है कि D B M S actually ये सब चीजें या you can say changes remember कैसे करता है। ठीक, तो हमें अब recovery समझ में आ चुकी है, recovery क्या है। अब हम लोग देखेंगे लॉग क्या है। ठीक है, तब हम लॉग बेस्ड recovery को प्रॉपरली समझ पाएंगे। तो लॉग क्या है, देखो, log is a special file maintained by D B M S to keep track of all the transaction operations that affect the values of database items. तो I think आपको समझ में आ रहा होगा, मैंने बोला था ना अभी कि D B M S remember कैसे रखेगा वो सारे चेंजेस। तो D B M S सारे चेंजेस रिमेंबर रखने के लिए लॉग फाइल मेंटेन करके रखता है। और लॉग फाइल की क्या खास बात है, वो सारे you can say जितने भी ट्रांजैक्शन हमारे सिस्टम में चल रही होंगे और उन्होंने क्या क्या चेंजेस किए हैं डेटाबेस आइटम्स पे, उन सब का ट्रैक रखेगी। ठीक है, तो वही सब हमने लिखा है कि log is a special file maintained by D B M S to keep track of all the transaction operations that affect the values of database items। ठीक, तो सारा ट्रैक रखने के लिए या you can say सारा रिकॉर्ड रखने के लिए लॉग फाइल मेंटेन करेगा D B M S। ठीक, ओके। अच्छा, अब log file is stored on stable storage so that data never loss. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखनी है। स्टेबल स्टोरेज का मतलब क्या है ऐसे समझो, देखो हमें तो अभी तक दो ही स्टोरेज पता थी, एक वोलेटाइल और एक नॉन वोलेटाइल। वोलेटाइल का मतलब जैसे रैम होती है, पावर फेलियर हुआ या कुछ हुआ तो सारा डेटा लॉस हो जाएगा। नॉन वोलेटाइल जैसे डिस्क होती है हमारे पास, हार्ड डिस्क है, पावर फेलियर के बावजूद भी उसमें कोई डेटा लॉस नहीं होता है। बट स्टेबल स्टोरेज एक नई टाइप की you can say you can storage है। जैसे डिस्क में क्या होगा, अगर डिस्क फेल होगी फिर तो सारा डेटा लॉस हो गया ना। बट स्टेबल स्टोरेज की खा, क्या खास बात है कि data never loss. Never loss का मतलब क्या है कि आप ऐसे समझ सकते हैं कि प्रोबेबिलिटी बहुत कम है कि डेटा लॉस होगा। नेवर तो हम कभी कह ही नहीं सकते ना, क्योंकि थियोरेटिकल वर्ड हो जाएगा ये किस्म से। ऐसे समझ लो कि कोई ब्लैक होल आया, उसने पूरी अर्थ को ही निगल लिया या एनगल्फ कर लिया, तो फिर तो पूरी अर्थ ही खत्म होगी, तो फिर तो हम कुछ कर भी नहीं पाएंगे, फिर तो ऑब्वियसली डेटा लॉस होगा। तो यहाँ मतलब है नेवर लॉस का कि बहुत कम, ना के बराबर चांस है कि कभी कोई डेटा लॉस होगा। अच्छा, तो फिर कैसे बनाएंगे स्टेबल स्टोरेज? मतलब आप ये समझ पा रहे हो, चाहे डिस्क फेल हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे कैटास्ट्रोफिक फेलियर हो, हर एक टाइप के फेलियर को ये हैंडल करेगा, that is stable storage. मतलब इसमें डेटा कभी भी लॉस नहीं होगा। तो इसको बनाएंगे कैसे, मैंने आपको शायद थोड़ी सी इंट्रोडक्शन ट्रांजैक्शन जब स्टार्ट करा था वहां पे भी दी थी। जैसे आप एक हार्ड डिस्क इंडिया में रख लो, दूसरी हार्ड डिस्क यू एस में रख लो, थर्ड हार्ड डिस्क ऑस्ट्रेलिया में रख लो। तो इंडिया में हम राइट करेंगे तो साथ साथ नेटवर्क के थ्रू हम लोग यू एस में भी राइट कर देंगे और ऑस्ट्रेलिया में भी राइट कर देंगे। तो क्या होगा कि अगर इंडिया में कोई hard disk, you can say हमारे यहाँ हार्ड डिस्क फेल हो भी जाए तो हम लोग यू एस वाली हार्ड डिस्क से अपना सारा डेटा वापस ले आएंगे। जैसे बैंक बैंक्स हैं, अगर आप ऐसे सोचेंगे कि you can say जो बैंक में हमारा अकाउंट है और वो बैंक की बिल्डिंग गिर गई या वहां पे भूचाल आ गया, तो आप जाके वहां कहें कि मेरे पैसे बताओ, तो वो कहेंगे कि हमें तो पता ही नहीं, सारा डेटा लॉस होगा तो कितना अजीब हो जाएगा। तो सिस्टम से बचने के लिए आ, क्या करते हैं कि जैसे ज्योग्राफिकली अपार्ट जो बहुत दूर दूर एरियाज है ना, वहां पे हम लोग हार्ड डिस्क अलग अलग रख लेते हैं, तो स्टोरेज वहां पे भी मेंटेन करेंगे और साथ साथ अपनी जगह पे भी करेंगे। एक मल्टीपल कॉपीज होंगी सेम डेटा की, ताकि यहाँ पे अगर कुछ प्रॉब्लम हुई, जैसे इंडिया में कुछ प्रॉब्लम हुई तो हम फटाफट से यू एस से ले आएंगे, अगर यू एस में भी साथ साथ प्रॉब्लम हो गई है, कुछ दिक्कत है तो ऑस्ट्रेलिया से डेटा ले आएंगे, एंड सो ऑन। मतलब अलग अलग जगह पे सेम कॉपी डेटा के रखेंगे। ठीक, that is the basic meaning of stable storage. और हम यहाँ क्या मान के चलेंगे कि डेटा कभी भी लॉस नहीं होता, और कारण आपको समझ में आ रहा होगा हम लॉग फाइल को स्टेबल स्टोरेज पे क्यों मेंटेन करेंगे, ताकि जो भी ट्रांजेक्शन ने चेंजेस किए हैं, मतलब you can see जो भी ऑपरेशंस ट्रांजेक्शंस कर रही हैं डेटाबेस के अंदर, वो सारा अगर स्टेबल स्टोरेज पे होगा तो कल को कोई भी प्रॉब्लम हो तो हम वापस से जब रिवर्ट बैक करेंगे तो हमारे पास सारे चेंजेस वो विजिबल होंगे और हम आराम से रीडू या अनडू जो भी करना चाहते होंगे आराम से कर लेंगे। ठीक, अब अब हम लोग देखेंगे कि लॉग फाइल हमें कैसी नजर आती है। एग्जैक्ट कंटेंट तो मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि वो तो इंप्लीमेंटेशन टू इंप्लीमेंटेशन डिपेंड करेंगे, बट स्टिल मैंने एक छोटा सा केस आपको मैं दिखाता हूं आपको। देखो लॉग फाइल में क्या होगा, जैसे हमने लिखा T one start, that means हम इसको बोलेंगे स्टार्ट रिकॉर्ड। ठीक है, this is known as start record. तो कोई ट्रांजेक्शन स्टार्ट होगी तो T one is the identification, you can say I D of the transaction, and this is the start, that means start record एक ट्रांजेक्शन का हमने लॉग फाइल में लिखा।
अच्छा, उसके बाद फिर T one X old five hundred X new one thousand, that means इसको हम लोग बोलेंगे राइट रिकॉर्ड, ठीक है। तो राइट रिकॉर्ड का मतलब क्या हुआ कि जब भी कोई ट्रांजैक्शन कुछ राइट करेगी किसी आइटम पे तो हम लोग एक राइट रिकॉर्ड लिख लेंगे लॉग फाइल के अंदर, और वो कुछ इस टाइप से नजर आ सकता है। जैसे हम लिखेंगे कि टी वन मतलब वही ट्रांजैक्शन की आईडी आईडी ताकि हम पहचान सके कि कौन सी ट्रांजैक्शन है, और एक्स ओल्ड मतलब पुरानी वैल्यू क्या थी एक्स की, और एक्स न्यू मतलब न्यू वैल्यू जो उसने राइट करी है, ठीक। ऐसे ही वाई पे कुछ कुछ ओल्ड वैल्यू कुछ न्यू वैल्यू, मतलब ये भी एक किस्म से राइट रिकॉर्ड हो गया जो कि टी वन ने लिखा है। T one commit, T one commit का मतलब क्या हुआ कि लास्ट लाइन, इसको हम बोलेंगे क्या, पहले तो ये समझो, इसको हम बोलेंगे कमिट रिकॉर्ड, ठीक है। तो ये समझ लो एक एक रिकॉर्ड है ये, ठीक है, ऑल these are records. तो मैं रिकॉर्ड्स के आपको नाम बताता जा रहा हूं। तो कमिट रिकॉर्ड का मतलब क्या है कि लास्ट लाइन हमने ट्रांजेक्शन की एग्जीक्यूट कर दी है, ठीक है, last line of transaction is executed, you can say हमने ट्रांजेक्शन को कंप्लीट कर दिया। तो हम लोग बोलेंगे कि एक किस्म से हम कमिट रिकॉर्ड लिख देंगे, या you can say D B M S commit record लिख देगा लॉग फाइल के अंदर, ठीक, ओके। उसके बाद फिर टी टू स्टार्ट, वही स्टार्ट रिकॉर्ड आ गया ट्रांजेक्शन टू का। ट्रांजेक्शन टू ने जेड ओल्ड जेड न्यू मतलब ये एक राइट रिकॉर्ड लिखा, और उसके बाद टी टू अबाउट मतलब वही किस्म से अबाउट होगी, तो हम इसको क्या बोल देंगे, अबाउट रिकॉर्ड, ठीक है। तो this is an example of abort record, ठीक है। अच्छा, अब कुछ कुछ बातें ना हमें माइंड में रखनी है, तो मैं पहले एक बार पढ़ता हूँ फिर मैं आपको समझाता हूँ। पहला पॉइंट क्या है, whenever transaction performs the write, the log record for that write must be created before the database is modified, otherwise recovery may not be possible. ये बात बहुत बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट है, I think आपको पढ़ते ही समझ में आ रही होगी कि हमें राइट रिकॉर्ड पहले क्रिएट करना पड़ेगा लॉग फाइल के अंदर, you can, जो कि हम स्टेबल स्टोरेज पे मेंटेन कर रहे हैं, तो हमें उसके अंदर पहले राइट रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा और उसके बाद हम डेटाबेस के अंदर कुछ राइट करेंगे। मतलब इन the sense आप ऐसे सोचो, अगर हमने या you can say D B M S ने डायरेक्टली डेटाबेस के अंदर कुछ चेंजेस कर दिए और राइट रिकॉर्ड लॉग के अंदर नहीं बनाया तो recovery कैसे होगी? अगर कोई फेलियर हुआ, हमें ओल्ड वैल्यू चाहिए या न्यू वैल्यू चाहिए, वो हम कैसे लाएंगे? तो हमें पहले ओल्ड वैल्यू और न्यू वैल्यू लिखनी पड़ेगी ना। मतलब इन the sense हमें एक राइट रिकॉर्ड क्रिएट करना पड़ेगा लॉग के अंदर और उसके बाद डेटाबेस के अंदर चेंजेस हो सकते हैं। तो dbms की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी और रादर हमेशा dbms ऐसे करेगा, वो कभी भी किसी भी या you can say किसी भी आइटम को या डेटाबेस को कभी नहीं छुएगा, मतलब डायरेक्टली कभी भी एक्सेस नहीं करेगा, पहले लॉग के अंदर एंट्री करेगा और उसके बाद जाके डेटाबेस के अंदर चेंजेस करेगा। ये रूल हमें हमेशा याद रखना है, तभी recovery पॉसिबल होगी, अदरवाइज पॉसिबल नहीं होगी, ठीक। ओके, नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहे हैं, व्हेनेवर टी आई कमिट, मतलब हमने कमिट रिकॉर्ड लिखा है, कमिट रिकॉर्ड रादर dbms ने लिखा होगा, कब लिखा होगा, जब लास्ट लाइन एग्जीक्यूट होगी होगी ट्रांजैक्शन की। हाँ, तो हम क्या कहेंगे, whenever T I commit record is written in the log, then this guarantee that all modifications done by transaction is successfully recorded in the log file.
in the form of write records in stable storage. ये बात भी बहुत बेसिक है। आप ये सोचो, अगर अगर D B M S ने कोई कमिट रिकॉर्ड लिखा है लॉग फाइल के अंदर, जैसे यहाँ पे टी वन कमिट लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि जो भी मॉडिफिकेशंस टी वन ने करी होंगी उन सभी मॉडिफिकेशंस के कॉरस्पॉन्डिंग जो भी राइट रिकॉर्ड होंगे वो सारे के सारे राइट रिकॉर्ड स्टेबल स्टोरेज में you can say store हो चुके हैं। ठीक है, मतलब लॉग फाइल के अंदर स्टोर हो चुके हैं और लॉग फाइल स्टेबल स्टोरेज पे है। अच्छा, ये बात बहुत बेसिक है, I think आपको अपने से समझ में आ रहा होगा। जब D B M S ने टी वन कमिट लिखा है, इसका मतलब क्या है? ऑब्वियसली ये सारे रिकॉर्ड पहले लिखे होंगे, उसके बाद ही तो कमिट लिखा होगा। तो ये तो बहुत बेसिक सी बात है। तो फिर मैं ये पॉइंट क्यों लिख रहा हूँ स्पेसिफिकली? ये लिखने का मतलब ये है, एक्चुअली क्या होता है कि लॉग फाइल का कुछ कंटेंट हम लोग बफरिंग करके रखते हैं, you can say RAM के अंदर रखते हैं, और जो भी चेंजेस होंगे वो टाइम सेव करने के लिए, you can say efficiency के लिए रैम के अंदर करे जाते हैं। लॉग फाइल के अंदर डायरेक्टली चेंजेस नहीं किए जाते। I think आपको अपने से समझ में आ रहा होगा, operating system point of view से अगर हम लोग सोचेंगे तो सारे चेंजेस पहले रैम में किए जाएंगे, उसके बाद हम हार्ड डिस्क में करते थे। तो वही चीज हम यहाँ करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा कि पहले ये सब रिकॉर्ड्स बफर के अंदर जाएंगे और उसके बाद फिर टी वन कमिट लिखा जाएगा। अब अगर D B M S ने टी वन कमिट लिखा है, इसका मतलब क्या है कि ये सारे रिकॉर्ड रैम से उठ के हमारे स्टेबल स्टोरेज में जा चुके हैं। मतलब you can say हमने रैम से लेके सारा कुछ स्टेबल स्टोरेज के अंदर राइट कर दिया है और उसके बाद टी वन कमिट लिखा गया है। तो अब एक बात ये समझो, मैंने आपको बताया था अभी इस फर्स्ट पॉइंट के अंदर कि पहले सारे के सारे चेंजेस लॉग के अंदर करे जाएंगे या स्टेबल स्टोरेज के अंदर करे जाएंगे, उसके बाद हम लोग चेंजेस डेटाबेस के अंदर करेंगे, डायरेक्टली डेटाबेस को टच नहीं किया जाएगा। तो वही चीज यहाँ हुई है, हमने सारे चेंजेस स्टेबल स्टोरेज के अंदर राइट कर लिए हैं और अब एक किस्म से D B M S free है। अब वो चाहे तो चेंजेस मतलब you can say database के अंदर कर सकता है। ठीक, अच्छा, अब हमारे पास ना यहाँ पे तीन पॉसिबिलिटीज निकल के आएंगी। पहली पॉसिबिलिटी क्या है कि database is not modified at all, मतलब कमिट हो चुका है, you can say कि कमिट हमने लिख दिया है और कमिट लिखने के बाद हम कह रहे हैं कि डेटाबेस में अभी तक हमने कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं करी है। That is first possibility, और इसको हम लोग बोलते हैं डेफर्ड अपडेट्स। ठीक है, this is known as deferred updates. तो डेफर्ड अपडेट्स का मतलब क्या है कि you can say कि D B M S ने टी वन कमिट लिखा है और सारे चेंजेस स्टेबल स्टोरेज में जा चुके हैं, मतलब ये सब कुछ एज it is, ये ये सारे रिकॉर्ड्स स्टेबल स्टोरेज में स्टोर भी हो चुके हैं, बट कोई भी चेंज अभी तक हमने डेटाबेस में नहीं किया। ठीक है, that is the basic meaning of deferred updates. अच्छा, उसके बाद सेकंड पॉसिबिलिटी क्या है कि few writes are done in database but can't guarantee all writes. तो ये बहुत जनरल केस हो जाएगा कि हमने कुछ कुछ राइट्स तो कर दिए और कुछ कुछ राइट्स नहीं किए हैं। जैसे ऐसे समझो टी वन ट्रांजैक्शन स्टार्ट हुई थी तो हमने ये वाला जो अपडेट था, मतलब पहले you can say stable storage में गया और स्टेबल स्टोरेज में जाने के बाद डेटाबेस में भी मैंने चेंजेस कर दिए, क्यों कर दिए? ऐसे समझ लो कि जो इसके कॉरस्पॉन्डिंग ब्लॉक था ना, जो हमने रैम के अंदर रखा हुआ था, उस ब्लॉक के अंदर चेंजेस हुए हैं और you can say कि अब कुछ नीड महसूस हो रही है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाया था, जो प्रीवियस लेक्चर्स थे, जो कंसेप्ट ऑफ रीड और राइट का मैंने वीडियो बनाया था, वहां पे मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि कब एक्चुअली डेटाबेस के अंदर चेंजेस होते हैं। तो मैंने बताया था ना कि dbms और ओएस दोनों मिलकर डिसीजन लेंगे कि कब राइट होना है और कब राइट नहीं होना है। तो आप ऐसे समझ लो कि एक्स वाला जो ब्लॉक था उसको राइट करने का डिसीजन आ चुका है और हमने उसको डेटाबेस के अंदर राइट भी कर दिया है, बट वाई वाले का भी डिसीजन नहीं आया और हमने उसको राइट नहीं किया, ठीक है। और ट्रांजेक्शन हमारी ऑलरेडी you can say कि हम कमिट रिकॉर्ड dbms लिख चुका है स्टेबल स्टोरेज के अंदर। अच्छा, तो अब एग्जैक्टली सिनेरियो समझ में आ रहा है क्या हुआ है कि एक्स वाला जो आइटम था, you can say X item जो था, उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो ब्लॉक था वो तो डेटाबेस में जा चुका है, मतलब इसके चेंजेस हो चुके हैं, बट वाई के कॉरस्पॉन्डिंग चेंजेस हमने अभी डेटाबेस में नहीं किए हैं। तो एक किस्म से समझ रहे हो, हमने फ्री छोड़ा हुआ है, मतलब डिसीजन आएंगे जैसे भी dbms ओएस मिलकर डिसीजन लेंगे उसके हिसाब से हम देख लेंगे कि किसको कोई कोई राइट हुआ, कोई राइट नहीं हुआ, जैसा चल रहा था जो चल रहा था हमने चलने दिया। तो इस सिनेरियो को हम लोग बोलते हैं इमीडिएट अपडेट्स, ठीक है। तो इमीडिएट अपडेट का मतलब क्या है, एक किस्म से हमारे पास छूट है, छूट है इन the sense कि हमने फ्री छोड़ा हुआ है कि कमिट रिकॉर्ड लिखने से पहले भी हम लोग चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। जो मन में आ रहा है आप चेंजेस किसी को कर लो किसी को नहीं करो, वो सिनेरियो टू सिनेरियो डिपेंड करता रहेगा। This is known as immediate updates. अच्छा, उसके बाद है all writes are done in the database, that is our third possibility. मतलब इन the sense कि ये कमिट रिकॉर्ड लिखने से पहले dbms इस बात की गारंटी करेगा कि सारे के सारे जो भी you can say blocks हैं जिनके अंदर ये आइटम्स थे वो सारे के सारे डेटाबेस के अंदर राइट हो चुके हैं, मतलब चेंजेस सारे रैम में होंगे और वो सारे चेंजेस हम लोग डेटाबेस के अंदर राइट कर चुके हैं। अगर हम इस बात की गारंटी करें और उसके बाद हम टी वन कमिट लिखें तब हम उसको बोलते हैं रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट्स, ठीक है। I think clear हो रहा होगा रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट्स का क्या मतलब है। तो रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट्स क्या कह रहे हैं कि dbms ये कमिट रिकॉर्ड लिखने से पहले इस बात की गारंटी कर लेगा कि सारा कुछ डेटाबेस के अंदर चेंजेस हो चुके हैं, फाइनल हम लोग मतलब सब everything is fit and fine, सारे अपडेट्स हो चुके हैं और उसके बाद कमिट लिखा जाएगा, ठीक, ओके। तो अगर ऐसा कुछ सिनेरियो होगा तो हम उसको बोलेंगे रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट, ठीक। पहले मैं फटाफट से समरी देता हूं आपको ताकि मन में किसी भी तरीके की कोई कंफ्यूजन ना रह जाए। तो डेफर्ड अपडेट का बेसिक मतलब क्या है कि हमने commit record, you can say D B M S commit record लिखेगा उसके बाद ही चेंजेस हम लोग कर सकते हैं, मतलब कमिट रिकॉर्ड लिखने से पहले कोई भी चेंजेस डेटाबेस में नहीं होंगे।
अच्छा, रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट क्या कहता है कि कमिट रिकॉर्ड आप लिखोगे ही तब जब सारे चेंजेस डेटाबेस में ऑलरेडी हो चुके हों, मतलब ये सारा कुछ स्टेबल स्टोरेज में जा चुका होगा और डेटाबेस में सारा कुछ अपडेट हो चुका होगा, उसके बाद ही हम लोग कमिट रिकॉर्ड लिखेंगे, उससे पहले हम लोग कमिट रिकॉर्ड नहीं लिख सकते। That is the basic meaning of restricted immediate update. और जो सबसे लूज है या you can say जो सबसे फ्री जिसको हमने छोड़ा हुआ है वो है इमीडिएट अपडेट। वो क्या कहेगा, कमिट रिकॉर्ड लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, जैसे जो जिसका जो मन कर रहा है वो करता रहेगा। मतलब हमें लग रहा है कि ये रिकॉर्ड जिस भी ब्लॉक के अंदर है हम उसको डेटाबेस के अंदर राइट कर सकते हैं तो हम राइट कर देंगे, नहीं लग रहा होगा तो नहीं करेंगे, मतलब कुछ राइट हो जाएंगे कुछ राइट नहीं होंगे। यहाँ पे खास कमिट का हमारा मतलब नहीं है, ठीक है। तो कमिट लिखने से पहले कुछ अपडेट्स हो जाएंगे, कमिट लिखने के बाद कुछ अपडेट्स होंगे, जैसा भी जो चल रहा होगा वो हम चलने देंगे। That is immediate update. तो याद रखना इमीडिएट अपडेट सबसे जनरल सिनेरियो है। तो पहले मैं डेफर्ड अपडेट दिखाऊंगा आपको, उसके बाद रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट और उसके बाद third scenario you can say जो मोस्ट जनरल सिनेरियो है इमीडिएट अपडेट्स का, उसको देखेंगे। तो I think clear हो रहा होगा सबको मैं यहाँ पे क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब डेफर्ड अपडेट्स के बारे में देखते हैं। डेफर्ड अपडेट्स क्या कह रहे हैं कि if failure occurs then redo. Redo का मतलब मैंने ब्रैकेट में लिखा है set value of all items updated by transaction to new values. I think आपको समझ में आ रहा होगा, ओल्ड वैल्यूज होंगी न्यू वैल्यूज होंगी जो हमने राइट रिकॉर्ड्स में लिखे हुए हैं, तो न्यू वैल्यूज बस आप लिखते चले जाइए, that is known as redo, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे कि if failure occur then redo those transactions for which commit is found. I think बहुत ऑब्वियस सी बात है। डेफर्ड का मतलब क्या होगा कि हमने स्टार्टिंग में तो चेंजेस किए नहीं है। वैसे डेफर्ड एक इंग्लिश वर्ड है, डेफर्ड का मतलब होता है लेट, लेट मतलब बाद में काम करना। तो जब कमिट के बाद में सारा कुछ करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो अब हमने क्या बोला है कि कमिट के बाद सब कुछ करना है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर किसी ट्रांजैक्शन के कॉरस्पॉन्डिंग आपको कमिट नजर आ रहा है और मैंने आपको बताया था उसके बाद ही चेंजेस करने हैं, तो हमें उस ट्रांजैक्शन को रीडू करना पड़ेगा। रीडू करने का मतलब क्या होगा, हम सारी नई नई वैल्यूज जो भी होंगी हम उसको डेटाबेस के अंदर राइट करने की कोशिश करेंगे, ठीक। Okay, that is the basic meaning of redo. अच्छा, और सेकंड पॉइंट हम क्या कह रहे हैं कि simply ignore those transactions for which commit is not found, that is no need of undo. I think ये भी बहुत बेसिक सी बात है, आपको समझ में आ रही होगी। अगर किसी ट्रांजैक्शन के कॉरस्पॉन्डिंग मुझे कमिट नजर नहीं आ रहा तो हमें उसको अनडू करने की जरूरत नहीं है। अनडू का मतलब क्या होगा, I think आप समझ रहे होंगे। रीडू में क्या बोला था, नई वैल्यूज को लेके आओ, तो अनडू में क्या बोलेंगे, ओल्ड वैल्यूज को लेके आओ, ठीक है। तो हमें ओल्ड वैल्यूज को लाने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने अभी तक डेटाबेस में तो कोई चेंजेस किए ही नहीं है। अगर किसी ट्रांजेक्शन का कमिट नजर नहीं आया है तो पक्की बात है हमने अभी डेटाबेस को तो टच भी नहीं किया है, तो हम उस ट्रांजेक्शन को सिंपली इग्नोर कर सकते हैं, हमें उस केस में अनडू करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसका मतलब क्या होगा, जब भी डेफर्ड अपडेट चल रहे होंगे हमें रीडू तो करना पड़ सकता है, बट अनडू करने की जरूरत हमें कभी नहीं पड़ेगी। इसलिए I think आपको समझ में आ रहा होगा, जो मैं recovery एल्गोरिथम पढ़ाऊंगा आपको उसका नाम क्या होगा, नो अनडू और रीडू एल्गोरिथम, ठीक है। नो अनडू स्लैश रीडू मतलब अनडू तो हमें नहीं करना पड़ता, हमें रीडू जरूर करना पड़ेगा, ठीक है। मैं अभी इस एल्गोरिथम की डिटेल आपको दिखाऊंगा, वो अभी मैं पहले बोर्ड सारा रब करूंगा, उसके बाद उसको लिखूंगा और फिर आपको समझाऊंगा।
But I think basic idea आपको मिल रहा होगा। डेफर्ड अपडेट में हमें क्या करना होगा, ट्रांजेक्शंस को रिडू करना पड़ेगा, बट अनडू करने की जरूरत कभी नहीं पड़ेगी, ठीक है। अच्छा, और और आपके मन में ये भी आ सकता है कि हमें रीडू हर बार क्यों करें। हो सकता है कि हम किसी भी ट्रांजेक्शन को पहले you can say कि जैसे टी वन ट्रांजेक्शन थी इसका कमिट नजर आया था और उसके बाद मैंने डेटाबेस में सारे चेंजेस कर दिए होंगे और उसके बाद फेलियर हो गया तो तो फिर मैं दोबारा रिडू करना ही पड़ेगा मुझे, क्योंकि मेरे को इस बात की अभी तक गारंटी नहीं है कि जो भी चेंजेस इसने किए थे, जो भी टी वन ट्रांजेक्शन ने चेंजेस किए थे, वो सारे मतलब डेटाबेस में परमानेंटली जा चुके हैं कि नहीं। अगर मेरे को किसी तरीके से इस बात की गारंटी रहती कि जो भी इसने चेंजेस किए थे वो सारे डेटाबेस में जा चुके हैं तो मैं इसको रिडू ना भी करता, बट स्टिल मेरे पास अभी कोई गारंटी नहीं है। तो वो सब चीजें मैं आपको चेक पॉइंट्स में दिखाऊंगा आगे चल के, बट फिलहाल के लिए आपको याद रखना है कि अगर किसी ट्रांजेक्शन का कमिट नजर आ रहा है तो तो मुझे उसको रिडू करना पड़ेगा। हो सकता है शायद मैंने पहले कर दिया पर मेरे को वो सिनेरियो नहीं कंसिडर करना, मेरे को मतलब हर you can say worst case की बात करनी है और वर्स्ट केस में हम उसको रिडू जरूर करेंगे करेंगे। और अगर किसी का कमिट नजर नहीं आ रहा है तो मैं उसको सिंपली इग्नोर कर दूंगा, मेरे को अनडू करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक, ओके। अब मैं एल्गोरिथम को लिखता हूं और उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूं। अब हम लोग एल्गोरिथम देखते हैं फटाफट से, no undo slash redo algorithm. तो this this recovery algorithm is used in deferred update scheme, ये मैंने अभी आपको बताया था। After failure scan the log in forward direction, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। अगर कोई फेलियर हुआ, जैसे पावर फेलियर हो गया या किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम आई, तो हमें लॉग को फॉरवर्ड डायरेक्शन में स्कैन करना, मतलब ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर नहीं आना। कारण कारण देखो मैंने यहाँ लिखा है, जैसे हमने लिखा है कि वाई फॉरवर्ड, हम ऐसे फॉरवर्ड क्यों करेंगे, जैसे ऐसे समझो लॉग के अंदर हमने कुछ एंट्रीज कर रखी हैं, T one start, then T one X new hundred, T one commit, उसके बाद टी टू स्टार्ट हुई, फिर T two X new four hundred, फिर टी टू कमिट। तो पहली बात तो यहाँ पे ये भी देखो मैंने ओल्ड वैल्यूज नहीं लिखी हैं, सिर्फ न्यू वैल्यूज लिखी हैं। कारण आपको समझ में आ रहा होगा क्योंकि मेरे को यहाँ पे कभी अनडू करना ही नहीं है, और कभी अनडू नहीं करना तो मुझे ओल्ड वैल्यूज की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी, मेरे को सिर्फ न्यू वैल्यूज को चाहिए, न्यू वैल्यू चाहिए होंगी, और सिर्फ हमें डेटाबेस के अंदर इन्हीं न्यू वैल्यूज को दोबारा राइट करके आना होता था। That is the basic meaning of redo, ठीक है। तो I think सबको याद आ रहा होगा। तो वही चीज हम यहाँ कर रहे हैं कि ओल्ड नहीं लिखेंगे, हम सिर्फ न्यू लिखेंगे। ये थोड़ी सी ऑप्टिमाइजेशन हम लोग कर सकते हैं, ठीक है, ओके। तो अब एक बात ये भी समझो, जब टी वन कमिट कर रही है उसके बाद टी टू आई है और टी टू कमिट कर रही है और दोनों ही x की वैल्यू को राइट कर रही हैं, ठीक है। तो आप मुझे बताओ फाइनली x की वैल्यू क्या होनी चाहिए, फोर हंड्रेड, ठीक। अच्छा, तो अब सपोज करो मैं ऊपर से नीचे अगर मैं स्कैन करूंगा इसको तो रीडू करूंगा पहले, मतलब पहले टी वन को रीडू करूंगा, तो हम x की वैल्यू जो भी फिलहाल होगी हमारे पास, हमें कोई मतलब नहीं है, हम जो भी वैल्यू होगी से कुछ भी हम उसको काट के हंड्रेड कर देंगे और उसके बाद यही मतलब हुआ रीडू करने का।
और जब टी टू की बारी आएगी रीडू करने की तो हम एक्स न्यू फोर हंड्रेड करेंगे, मतलब हंड्रेड को काट के फोर हंड्रेड कर देंगे। तो एक बात और मन में आ सकती है आपकी कि री एग्जीक्यूशन और रीडू क्या होता है। रीडू मतलब बस सिंपली आप रिप्लेस कर जा रहे हैं, री एग्जीक्यूशन का मतलब पूरी ट्रांजेक्शन को री एग्जीक्यूट कर दो, हम दोबारा से उसको नहीं चलाते। री एग्जीक्यूट बिल्कुल डिफरेंट थिंग है, हम सिर्फ रीडू करते हैं, मतलब सिर्फ नई नई वैल्यूज को उठा के डेटाबेस में राइट करते जाते हैं, ठीक है। पुरानी वैल्यू हटा देंगे और नई वैल्यू ले आएंगे, बस यही मतलब होता है रीडू का। ओके, तो अब I think समझ में आ रहा होगा, फाइनली वैल्यू फोर हंड्रेड आएगी, जो कि बिल्कुल बात ठीक है। लेकिन अगर मैं नीचे से ऊपर आता तो हम पहले फोर हंड्रेड लिखते हैं, मतलब जो भी x की वैल्यू होती हम उसको काट के पहले फोर हंड्रेड करते और उसके बाद फिर मैं हंड्रेड कर देता, तो जो ऑब्वियसली ये आंसर एकदम गलत है, क्योंकि पहले टी वन आई है बाद में टी टू आई है। हमें फाइनल आंसर x का फोर हंड्रेड चाहिए, हंड्रेड नहीं चाहिए, इसलिए ऊपर से नीचे हमें स्कैन करना होता है, ठीक। ओके, अच्छा, उसके बाद फिर नेक्स्ट पॉइंट हमने लिखा है कि if T I start record is found but T I commit record is missing then ignore such transaction. ये बात मैं आपको काफी बार बता चुका हूं, I think एक दोबारा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। और next, if T I start and T I commit both records are present then redo T I, ये बात भी I think मैंने आपको काफी बार बताई है, तो I think clear हो गया होगा no undo slash redo algorithm में हमें क्या करना है, ठीक। ओके, अब हम लोग देखेंगे रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट्स का केस। देखो आ, इसमें हम क्या कहेंगे कि before writing T I commit record in log file D B M S guarantee that all changes done by transaction T I are already written in the database। ये बात मैंने आपको बहुत बार बताई है, I think आपको अपने आप से क्लियर हो रही होगी ये पॉइंट रीड करने के बाद कि D B M S हम इस बात की गारंटी करेगा ना, अगर हम मतलब T I commit हम लिखेंगे ही तब जब सारे चेंजेस ऑलरेडी डेटाबेस के अंदर जा चुके हैं, ठीक है, अदरवाइज D B M S ये T I commit record नहीं लिख सकता। तो अब यहीं से आपको एक बात समझ में आएगी कि अब देखो हम पढ़ते हैं कि hence if any failure occurs then scan the log file and if T I start and T I commit both log records are present then ignore T I। ये भी I think समझ में आ रही होगी बात। अगर कोई फेलियर हुआ और उसके बाद फिर T I commit और सॉरी T I start और T I commit दोनों ही आपको रिकॉर्ड नजर आ रहे हैं, that means what, सारे चेंजेस ऑलरेडी हो चुके हैं, तो हम उस ट्रांजेक्शन को सेफली इग्नोर कर सकते हैं। बट अगर T I start नजर आया है आपको और T I commit नजर नहीं आया है, उस केस में मुझे ट्रांजेक्शन को अंडू करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ठीक है, तो यही हमने पॉइंट लिखा है, if T I start is present but T I commit is absent then undo T I। तो हमें T I को अंडू करना पड़ेगा। अंडू मतलब ओल्ड वैल्यूज को हम वापस लेके आएंगे, ठीक है, ओके। तो इसलिए आपको समझ में आ रहा होगा name of algorithm is no undo slash redo. वहां क्या था, no undo Slash redo, और यहाँ क्या बोलेंगे, sorry no redo slash undo, ठीक है। तो यहाँ name of algorithm is no redo slash undo, ठीक है। रीडू करने की जरूरत नहीं है, अंडू हमें करना पड़ेगा, ठीक। अच्छा, अब मैंने यहाँ पे डायरेक्शन की बात नहीं करी, मतलब कैसे स्कैन करेंगे। जैसे वहां मैंने बोला था फॉरवर्ड स्कैन करेंगे, मतलब ऊपर से नीचे आएंगे, तो यहाँ पे कैसे डायरेक्शन होनी चाहिए, ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर? I think आपको अपने आप से गेस होगा, मैं आपको एग्जांपल के थ्रू दिखाता हूँ। जैसे हमने लिखा T one start, T one X old five hundred, X new one thousand. अभी मैंने टी वन को कमिट नहीं करा है और टी टू स्टार्ट हो गई, और टी टू स्टार्ट होने के बाद क्या बोला, T two X old one thousand, X new two thousand, मतलब ये जो इसने राइट करा था ना वो इसने रीड कर लिया है और उसके बाद इसने राइट करा है टू थाउजेंड, ठीक है। ये कुछ सिनेरियो था हमारे पास। अब पहले तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे हमें रीडू तो करना ही नहीं है, हमें सिर्फ अंडू करना है। तो जैसे मैंने आपको वहां बताया था कुछ स्टोरेज की हम लोग सेव कर सकते हैं, तो एक्स न्यू और एक्स ओल्ड वहां पे हमने स्टोर नहीं करवाया था, वहां पे सिर्फ एक्स न्यू को स्टोर करवाया था। तो यहाँ पे क्योंकि मुझे सिर्फ अंडू करना है, रीडू नहीं करना है, तो मैं सिर्फ ओल्ड को स्टोर करूंगा, मैं न्यू को स्टोर नहीं करूंगा। That means मैं यहाँ पे न्यू को सेफली हटा सकता हूँ, ठीक है। हमें नई से कोई मतलब ही नहीं है, हमें तो सिर्फ ओल्ड वैल्यू से मतलब है, क्योंकि अंडू का मतलब क्या होता था, ओल्ड वैल्यू वापस लाओ, ठीक है। अब पाँच सौ थी, आपने एक्स ओल्ड मतलब इसने पाँच सौ ही रखा और एक्स ओल्ड इसने वन थाउजेंड रखा है। अब सोचो अगर मैं ऊपर से नीचे आया ऐसे तो क्या होगा, आप पहले एक्स ओल्ड पाँच सौ करोगे, ठीक है पाँच सौ थी, हम काट के इसको वापस पाँच सौ कर देंगे, और ये बोलेगा एक्स ओल्ड वन थाउजेंड, मतलब हम पाँच सौ को काट के वन थाउजेंड कर देंगे, जो कि बिल्कुल गलत है, क्योंकि हमारे पास पहली वैल्यू क्या थी पाँच सौ, और अब आप क्या लेके आ गए हो हजार, जो कि बिल्कुल गलत है। तो इसीलिए याद रखना है हमें, हम उल्टा स्कैन करेंगे, नीचे से ऊपर आएंगे। तो उससे क्या होगा कि पहले हमारे पास जो भी वैल्यू थी you can say database के अंदर, हम हमें नहीं पता क्या होगी, मान लेते हैं चलो पाँच सौ थी, और उसके बाद फिर एक्स ओल्ड करा वन थाउजेंड, मतलब हम इसको काट के हजार बना देंगे, और उसके बाद फिर एक्स ओल्ड फाइव हंड्रेड, मतलब इसको काट के हम फाइव हंड्रेड कर देंगे। तो that is the exact value जो हमें चाहिए थी, ठीक। I think clear हो गया होगा सबको मैं यहाँ पे क्या कहना चाह रहा हूँ। तो इन, तो रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट में मतलब नो रीडू स्लैश अंडू, इस एल्गोरिथम में क्या करना होगा, हमें स्कैन करना होगा ऊपर, नीचे से ऊपर, ठीक है, मतलब बैकवर्ड डायरेक्शन में हमें स्कैन करना होगा। और no undo slash redo algorithm में हमें फॉरवर्ड स्कैन करना होगा, मतलब ऊपर से नीचे, ठीक। सो लास्ट केस है हमारे पास इमीडिएट अपडेट्स का केस। देखो इसमें पहले मैं लाइन पढ़ता हूं फिर समझाता हूं। Before writing T I commit record in the log file, no guarantee that all changes done by transaction T I are already written in the database. ये बात मैंने आपको पहले भी काफी बार बताई है अगर कमिट रिकॉर्ड लिखा गया है data you can say log file के अंदर, तो इस बात की हमें कोई गारंटी नहीं है कि सारे चेंजेस डेटाबेस में जा चुके हैं। हो सकता है कोई चेंज चला गया और कोई चेंज ना भी गया हो। तो मैंने बताया था ना मोस्ट जनरल केस है, हमें छूट है, कोई गया कोई नहीं गया, कोई फर्क नहीं पड़ता हमें, ठीक है, ओके। अच्छा, उसके बाद hence if any failure occurs then scan the log file, if T I start and T I commit both log records are present then redo T I। ये बात I think आपको अपने आप से समझ में आ रही होगी कि अगर स्टार्ट और कमिट दोनों ही ऑपरेशन है हमारे पास तो हमें उस ट्रांजैक्शन को रीडू करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मेरे को इस बात की गारंटी तो है नहीं कि अगर आपने कमिट या dbms ने कमिट लिखा है तो कंफर्म है कि सारे चेंजेस डेटाबेस में जा चुके हैं, हमें गारंटी नहीं है इस बात की, तो हमें ऑब्वियसली उस ट्रांजैक्शन को रीडू करना पड़ेगा। ओके, अब if T I start is present but T I commit is absent then undo T I। ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है। I think ये भी आपको समझ में आ रहा होगा कि स्टार्ट तो नजर आया है लेकिन कमिट नजर नहीं आया। इसका मतलब क्या है कि हो सकता है कि कोई चेंजेस डेटाबेस में हो गए हो, हो सकता है कि कोई चेंजेस ना भी हुए हो, तो हमें वर्स्ट केस मान के चलना पड़ेगा, शायद कुछ चेंजेस हो गए हो तो हमें उन सबको रिवर्ट बैक करना पड़ेगा। इसलिए मतलब एक किस्म से हमें पुराने वैल्यूज वापस लानी पड़ेंगी, तो हमें उस ट्रांजेक्शन को अंडू करना पड़ेगा, ठीक, ओके। अब नेक्स्ट पॉइंट देखो, hence name of algorithm is undo redo algorithm। क्योंकि हमें अंडू और रीडू दोनों काम करने पड़ रहे हैं इसलिए एल्गोरिथम का नाम क्या हो जाएगा, अंडू रीडू एल्गोरिथम, ठीक। अच्छा, in log file for each write record both old and new value must be stored. देखो ये बात भी बहुत बेसिक सी है। मैंने जब आपको no undo slash redo algorithm पढ़ाया था वहां पे मैंने आपको बताया था कि अंडू करने की जरूरत नहीं है, तो हमें ओल्ड वैल्यू की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ न्यू वैल्यूज को रखो। स्टोरेज को हमने थोड़ा सा सेव किया था। और जब मैंने आपको no redo slash undo algorithm पढ़ाया था तो वहां बताया था सिर्फ ओल्ड वैल्यूज को रख लो, न्यू वैल्यूज को रखने की जरूरत नहीं है, स्टोरेज थोड़ी बच जाएगी। बट यहाँ पे दोनों ही काम करने हैं इसलिए मेरे को ओल्ड और न्यू दोनों वैल्यू रखनी पड़ेगी, ठीक। I think ये भी क्लियर हो गया होगा पॉइंट। अच्छा, अब देखो if failure occurs, अगर कोई फेलियर हुआ तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मैं पहले पॉइंट पढ़ता हूँ फिर समझाता हूँ कि if failure occurs then make two list of transactions, that is redo list containing transaction I D for which commit operation is found in the log and undo list containing transaction I Ds for which commit operation is missing. तो I think ये पॉइंट समझ में आ रहा होगा। इसका मतलब क्या है कि हमें जब भी कोई फेलियर होगा तो हमें दो लिस्ट मेंटेन करनी पड़ेंगी, एक होगी रीडू लिस्ट और एक होगी अंडू लिस्ट। रीडू लिस्ट में वो ट्रांजैक्शंस होंगी जिनके कॉरेस्पॉन्डिंग हमें कमिट और सॉरी स्टार्ट और कमिट दोनों नजर आया है, और अंडू लिस्ट में वो ट्रांजैक्शन होंगी जिनके कॉरेस्पॉन्डिंग हमें स्टार्ट तो नजर आया बट कमिट नजर नहीं आया। कैसे बनेगा वो सब हमें जाने की जरूरत नहीं, वो सब इंप्लीमेंटेशन डिपेंडेंट है और रादर वो बहुत डिटेल है, that is not required for the GATE. बस हमें सिर्फ इतना याद रखना है, हमें दो लिस्ट बना के चलनी पड़ेगी। अच्छा, अब उसके बाद हम क्या करेंगे, अगर लिस्ट हमारे पास तैयार हो गई तो फिर हमें करना क्या होगा, वो हमने लिखा है कि first do undo in backward direction and then redo in forward direction. तो I think ये चीज आपको समझ में आ रही होगी। अंडू हमेशा बैकवर्ड होता था, मैंने आपको पहले समझाया था, और रीडू हमेशा फॉरवर्ड होता था, ये भी मैंने आपको पहले बताया था। लेकिन इसमें हमें ये भी ध्यान रखना है कि पहले अंडू करना पड़ेगा और उसके बाद रीडू करना पड़ेगा। क्यों ऐसा करेंगे, I think आपको अपने आप से गेस हो रहा होगा। ऐसे समझो, अगर मैंने पहले रीडू कर दिया और उसके बाद मैंने अंडू कर दिया, तो जो मैंने ट्रांजेक्शंस को रीडू करा मतलब वो कमिटेड ट्रांजेक्शंस थी और मैंने कमिटेड ट्रांजेक्शंस के अपडेट्स कर दिए डेटाबेस के अंदर। अब अगर मैं अंडू करूंगा तो मैं पुरानी वैल्यू पे आ जाऊंगा, तो उनके अपडेट्स तो लॉस हो जाएंगे ना। तो मैं ये चीज कभी नहीं चाहता, इसलिए याद रखना पहले हम अंडू करेंगे ताकि मोस्ट रिसेंट कंसिस्टेंट स्टेट में आ जाए, और उसके बाद फिर हम लोग रीडू कर देंगे ताकि कमिटेड ट्रांजेक्शंस के जो भी अपडेट्स थे हम उनको अप्लाई कर सकें और वो लॉस ना हो। ठीक, ओके। एक क्वेश्चन करते हैं फटाफट से, उसके बाद हमें इन तीनों स्कीम्स का अच्छे से आइडिया हो जाएगा, deferred update, restricted immediate update और इमीडिएट अपडेट का। ठीक है, ओके। तो क्वेश्चन में हम क्या करें, टी वन ट्रांजैक्शन स्टार्ट हुई, टी वन एक्स ओल्ड और एक्स न्यू कुछ लिखा उसने, टी टू स्टार्ट हुई, फिर T two Y old Y new उसने कुछ करा, फिर टी वन कमिट होगी, टी टू कमिट होगी। अब हम कह रहे हैं पहला algorithm that is no undo slash redo, ये जिसको हमने डेफर्ड अपडेट्स बताया था, मतलब डेफर्ड अपडेट के केस में ये एल्गोरिथम चला था ना हमारा नो अंडू स्लैश रीडू। तो उस केस में हमें किसको, मतलब किस ट्रांजैक्शन को अंडू करेंगे, किसको रीडू करेंगे, वो सब हमें देखना है। ऑब्वियसली हमें अंडू तो करना नहीं पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे नाम ही नो अंडू है, रीडू करना पड़ेगा। तो रीडू किसको करना पड़ता था, जो भी ट्रांजैक्शन हमारी कमिट हो जाती थी, you can say committed transaction के केस में। अच्छा, आप देखो टी वन कमिट और टी टू कमिट हमें दोनों नजर आ रहा है। तो मैंने आपको बताया था ना डेफर्ड अपडेट के केस में अगर टी वन कमिट और टी टू कमिट, जो भी ये you can say commit record अगर dbms ने लॉग फाइल के अंदर लिखे हैं, इसका मतलब उसके बाद ही हम लोग कुछ डेटाबेस में अपडेट्स करेंगे, उससे पहले हम डेटाबेस के अंदर अपडेट्स नहीं कर सकते थे। ये हमारी रेस्ट्रिक्शन थी डेफर्ड अपडेट के केस में। अब हो सकता है कि dbms ने ये चेंजेस मतलब कमिट करने के बाद चेंजेस कर दिए हों, और हो सकता है कि नहीं भी किए हों, तो हमें वर्स्ट केस मान के चलना पड़ेगा कि शायद नहीं किए हैं और हमारे पास कुछ फेलियर हो गया और हमें ये कुछ लॉग नजर आ रहा है, तो मतलब लॉग का कंटेंट हमें ये नजर आ रहा है, तो हमें अब बताना है कि आ, मतलब किसको रीडू हमें करना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली दोनों का ही कमिट नजर आया है, तो हमें यहाँ पे रीडू करना पड़ेगा दोनों को, redo T one comma T two. अच्छा, उसके बाद no redo slash undo algorithm जिसको हमने रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट बताया था, उसमें क्या होगा? उसमें याद करो मैंने आपको बताया था, यहाँ पे नाम से समझ लो, अंडू तो करना नहीं। रेस्ट्रिक्टेड इमीडिएट अपडेट का केस क्या होता था कि अगर dbms कमिट लिखेगा ही तब लॉग फाइल के अंदर जब वो सारे चेंजेस कर चुका होगा, मतलब डेटाबेस में चेंजेस करने के बाद ही हम लोग कमिट लिखा करते थे। अगर मैं इस बात की गारंटी देता हूं आपको तो पक्की बात है हमें रीडू करने का चक्कर बिल्कुल खत्म, क्योंकि कमिट हुआ है इसका मतलब सारे चेंजेस ऑलरेडी हो चुके हैं। तो इसमें हमें अंडू तो करना पड़ता था बट रीडू नहीं करना पड़ता था। और ऑब्वियसली जब दोनों ही ट्रांजेक्शन हमारी कमिट हो रखी है, that mean सारे चेंजेस ऑलरेडी हो चुके होंगे, हमें इस बात की गारंटी है, तो यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमें नथिंग।
ठीक है, कुछ नहीं करना, हम सिंपली इग्नोर कर देंगे। अच्छा, और रीडू स्लैश अंडू जो कि इमीडिएट अपडेट का केस था, मैंने आपको बताया था कि इमीडिएट अपडेट अपडेट में क्या होता था, हम टी वन कमिट या टी टू कमिट ऐसे लिख देंगे, मतलब हो सकता है कि कोई चेंजेस पहले हो गए, कुछ ऑलरेडी हो चुके हो, और हो सकता है कि हम कुछ चेंजेस इसके बाद करेंगे, मतलब कमिट के बाद करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमें अंडू और रीडू दोनों ही काम करने पड़ते थे, बट क्योंकि हमें दोनों ट्रांजेक्शन का कमिट नजर आ रहा है तो हमें सिर्फ रीडू करना पड़ेगा, अंडू का यहाँ चक्कर नहीं होगा। इसका मतलब अब हम रीडू किस किस को करेंगे, ऑब्वियसली दोनों ट्रांजेक्शन को करेंगे, क्योंकि दोनों का ही हमें कमिट नजर आया है। तो हम यहाँ पे redo T one comma T two, ठीक है, दोनों काम हम करेंगे। ओके, अब सपोज करो आ, मतलब मैं एक क्वेश्चन और बना देता हूँ यहीं पे ही, टी टू कमिट हमें नजर नहीं आया, you can say कि पहले ही फेलियर हो गया और लॉग के कंटेंट हमें ये नजर आ रहे हैं, तो आप क्या करोगे? देखो पहला केस डेफर्ड अपडेट में मुझे फटाफट से बताओ, हमें सिर्फ उन्हीं ट्रांजेक्शन्स को रीडू करना होगा जिनका कमिट नजर आया होगा। तो हम सिंपली क्या करेंगे, रीडू टी वन, और टी टू ट्रांजेक्शन जिसका कमिट नजर नहीं आया, तो हमें इस बात की गारंटी है कि कमिट लिखा नहीं गया है, इसका मतलब हमने अभी तक अपडेट्स को हम कर ही नहीं सकते क्योंकि हमारी रेस्ट्रिक्शन थी। तो इसका मतलब क्या होगा, हम टी टू को सिंपली इग्नोर कर देंगे, तो हमें सिंपली रीडू टी वन करना पड़ेगा। अच्छा, no redo slash undo restricted immediate update में हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि हमें कमिट नजर आया है टी वन का, बट टी टू का कमिट नजर नहीं आया है। टी वन का कमिट नजर आया मतलब इसके सारे चेंजेस हो चुके हैं, बट इसके चेंजेस हम ऑलरेडी हो चुके हैं, बट इसकी चेंजेस शायद हो गए हों, क्योंकि हम यहाँ पे यही कहेंगे क्योंकि इसका हमें कमिट नजर नहीं आया है, तो हो सकता है कि इसके चेंजेस हो गए हों, या हो, ऐसा भी हो सकता है कि नहीं हुए हों। तो हमें वर्स्ट केस मान के चलना पड़ेगा, शायद इसके चेंजेस हो गए हैं, तो हमें उसको अंडू करना पड़ेगा। इसलिए हम यहाँ क्या लिखेंगे, undo T two. T one को रीडू करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इसका कमिट हुआ है, that means guarantee के साथ हमें हमारे सारे इसके अपडेट्स हो चुके हैं। ठीक है, अच्छा, redo slash undo immediate updates, इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, I think आप अपने आप से गेस कर पा रहे होंगे, टी वन का कमिट नजर आया है तो हमें रीडू करना पड़ेगा टी वन को, और टी टू का कमिट नजर नहीं आया है इसलिए हमें अंडू करना पड़ेगा टी टू को। तो याद रखना, जिसका कमिट नजर आया है उसको रीडू, जिसका कमिट नजर नहीं आया है हम उसको अंडू करेंगे। और कारण I think आपको अपने आप से क्लियर हो रहा होगा। कारण इसका बहुत सिंपल है, रीडू टी वन को क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि हमने यहाँ पे कोई गारंटी नहीं है कि कमिट लिखा है तो क्या पता कुछ चेंजेस पहले करें और क्या पता कुछ चेंजेस बाद में करें कमिट के, तो कोई गारंटी नहीं थी, इसलिए हमें इसको रीडू करना पड़ेगा। और अंडू क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि वही बात है, हम वर्स्ट केस मान के चलेंगे क्या पता ये चेंजेस हमने डेटाबेस में पहले कर दिया हो, और कर दिया होगा तो फिर हमें उसको अंडू करना पड़ेगा। तो इसलिए रीडू और अंडू दोनों काम हमें रीडू स्लैश अंडू एल्गोरिथम में करना पड़ेगा। ठीक।